हेलो फ्रेंड्स, आज के इस लेख में मैंने छठ पूजा पर दस वाक्य से संबंधित जानकारी प्रदान की है। दोस्तों, इस लेख को प्रारंभ से अंत तक अवश्य पढ़ें। यह लेख आपके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगा। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट, भारत के उत्तरी राज्यों में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में छठ का पर्व एक विशेष महत्व रखता है। सेकंड, इस दिन लोग छठी माता की पूजा करते हैं, जिन्हें हम माता कात्यायनी नाम से पुकारते हैं। थर्ड, छठ पूजा का मुख्य व्रत हिंदी कैलेंडर के कार्तिक महीने की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाता है। फोर, छठ पूजा में माताएँ अपने बच्चों के लिए तीन दिन का उपवास रखती हैं, जिसमें 36 घंटे का निर्जला व्रत रहता है। फाइव, छठ पूजा में फल, मिठाई और ठेकुआ नामक मुख्य प्रसाद चढ़ाया जाता है। सिक्स, छठ पूजा का व्रत स्त्री या पुरुष में से कोई भी कर सकता है, परंतु अधिकतर महिलाओं द्वारा यह व्रत किया जाता है। सेवन, चार दिवसीय छठ पूजा का आरंभ पहले दिन नहाए खाए से होता है। इस दिन केवल शाम में दाल चावल व सब्जी खाते हैं। एट, दूसरा पंचमी के दिन खरना होता है, जिसमें सूर्यास्त के बाद गुड़ चावल व गन्ने के रस से बनी खीर खाने के बाद व्रत आरंभ होता है। नाइन, तीसरे दिन मुख्य छठी व्रत रखा जाता है और सूर्यास्त के समय व्रती सूर्य को अर्घ देते हैं।
टेन, कार्तिक सप्तमी के दिन सुबह उगते सूर्य को अर्घ दिया जाता है और उसके बाद व्रत का पारण करते हैं। इलेवन, छठ पूजा को हिंदू धर्म में मनाए जाने वाला सबसे कठोर और अनुशासित व्रत पूजा माना जाता है। आज के लेख में इतना ही। आप सभी को छठ पूजा की शुभकामनाएँ। धन्यवाद।